नमस्कार, Nagpur हलचल में आपका स्वागत है। तो अब नजरें डालते हैं Nagpur के विविध हलचल पर।
Nagpur मेट्रो रेल परियोजना के रिच-4 सीताबर्डी इंटरचेंज से प्रजापति नगर तक पटरी बिछाने का काम पूर्णता की ओर अग्रसर है। इस मार्ग पर केवल आधे किलोमीटर के दो पेंच का काम बचा हुआ है, जिसे पूर्ण किया जा रहा है। इस ट्रैक की कुल लंबाई आठ किलोमीटर है। इसी तरह गड्डी गोदाम क्षेत्र में भी काम तेज गति से किया जा रहा है। रिच-4 में अप और डाउन लाइन की कुल लंबाई 16,050 मीटर है। इसमें से केवल 1008 मीटर का कार्य रह गया है और उसे पूरा किया जा रहा है। रिच-4 पर viaduct station track, overhead electrical, OHI, signalling आदि का काम दिसंबर 2021 तक पूरा होने की उम्मीद है। मेट्रो रेल सेफ्टी कमिश्नर की हरी झंडी मिलते ही इन सेक्शंस पर ट्रेनें नियमित रूप से चलने लगेंगी। रिच-4 Nagpur के अंतर्गत प्रमुख व्यवसायिक क्षेत्र जैसे Itwari, Gandhibagh, Maska Saath, wholesale market, central avenue आदि को शहर के बाकी हिस्सों से जोड़ेगा। यह Indira Gandhi government medical college and hospital, Nagpur railway station, Santra market, शहर का मुख्य फल बाजार, महात्मा फुले मार्केट, मुख्य सब्जी मंडी को सस्ती और तेज कनेक्टिविटी प्रदान करेगा। प्रतिवर्ष दीपावली के समय जरूरतमंदों में खुशियां बांटने के उद्देश्य से अखंड भारत विचार मंच की ओर से लगातार पश्चिम Nagpur के विभिन्न इलाकों में नेकी की दीवार का उपक्रम चलाया जाता है। इसमें विभिन्न परिवारों के लोग जो भी उनके पास जरूरत से ज्यादा सामान हो वो लाकर वहां पर टांग देते हैं तथा जरूरतमंद लोग वहां से वह सामान लेकर अपने उपयोग में लेते हैं। इस साल भी संगठन द्वारा दीपावली के अवसर पर सबके साथ मिठाइयां व कपड़े वितरण किए गए। इस अवसर पर मुख्य रूप से लोक नारायण पांडे, रामाश्रय मिश्रा, विनोद भोगले, भागवत सिंह खंगार, मदन दुबे, मीता गुप्ता, रुपेश राय, अमोद राय, वासुदेव द्विवेदी, अजय मोदी तथा सभी संगठन पदाधिकारियों ने बढ़ चढ़कर भाग लिया। बीएपीएस स्वामीनारायण संस्था प्रमुख गुरु हरि परम पूज्य महंत स्वामी महाराज के आशीर्वाद से Nagpur मंदिर के वरिष्ठ संत परम पूज्य साधु प्रेम प्रकाश दास व कोठारी संत साधु मुनि दर्शन दास ने राहुल पांडे की राज्य सूचना आयुक्त Nagpur बेंच की नियुक्ति पर मनोज अग्रवाल के हस्ते श्रीफल देकर सत्कार किया। स्वामी जी ने भगवान स्वामीनारायण का प्रसाद दिया। मनोज अग्रवाल ने राहुल पांडे के निवास स्थान पर जाकर यह सत्कार किया। उनके पांडे ने तकरीबन आधे घंटे तक विविध विषयों क्षेत्र पर चर्चा हुई। राहुल पांडे ने अपने जीवन काल में काफी उत्कृष्ट कार्य किए हैं। पहले उन्होंने पत्रकारिता का कार्य बहुत उम्दा तरीके से किया।
पत्रकारिता के समय से पांडे स्वामीनारायण मंदिर को सेवा देते आ रहे हैं। सरकार ने उन्हें राज्य सूचना आयुक्त Nagpur बेंच पद पर नियुक्ति से आम जनता के निष्पक्ष काम होंगे एवं सभी को न्याय मिलेगा। परम पूज्य साधु प्रेम प्रकाश दास व कोठारी संत परम पूज्य साधु मुनि दर्शन दास ने उन्हें आशीर्वाद भी प्रदान किया एवं उनके कार्य की सराहना की। बीएपीएस स्वामीनारायण संस्था के प्रमुख गुरु हरि परम पूज्य महंत स्वामी महाराज के आशीर्वाद से Nagpur मंदिर के वरिष्ठ संत साधु प्रेम प्रकाश दास व कोठारी संत साधु मुनि दर्शन दास ने समर्पण सेवा समिति को 10 लीटर का ऑक्सीजन कॉन्सन्ट्रेटर भेंट दिया। भेंट देते समय साधु प्रेम प्रकाश दास के साथ मंदिर के कोठारी संत साधु मुनि दर्शन दास उपस्थित थे। समर्पण सेवा समिति के जनसेवा के कार्य को देखते हुए स्वामी जी ने संस्था को यह ऑक्सीजन कॉन्सन्ट्रेटर दिया। स्वामी जी ने यह ऑक्सीजन कॉन्सन्ट्रेटर भगवान स्वामी नारायण के समक्ष समिति के अध्यक्ष विधायक गिरीश व्यास के सुपुर्द किया। प्रथम भगवान की पूजा अर्चना व अभिषेक किया गया। असिस्टेंट डायरेक्टर आयुष मंत्रालय भारत सरकार डॉक्टर और गोविंद रेड्डी विशेष रूप से उपस्थित थे। समर्पण सेवा समिति एक मेडिकल बैंक चलाती है, जिसमें लोगों को oxygen cylinder, oxygen concentrator, medical bed, air bed, wheelchair, walker, stick वगैरह इस्तेमाल करने के लिए निःशुल्क दी जाती है। संस्था ने अभी हाल ही में जनसेवा के लिए एक एंबुलेंस भी ली। मंदिर की तरफ से सत्संगी गण मौजूद थे। समिति की तरफ से नरेश जुम्मानी, मनोज अग्रवाल, डॉक्टर महेश तिवारी, किशोर भैया, महेंद्र गुप्ता, महेश ग्वालानी, प्रवीण जुम्मानी आदि गणमान्य व्यक्ति उपस्थित थे। सिंधु पंचायत के सदस्यों ने रविवार को वैशाली नगर के सिंधु भवन में दीपावली मिलन हर्षोल्लास से मनाया। सर्वप्रथम भगवान झूलेलाल की आरती पूजन पंडित दयाल शर्मा द्वारा की गई। पंचायत के सभी सदस्यों ने एक दूसरे को दीपावली की बधाइयां दी। इस अवसर पर सर्वश्री देवीदास अलवानी, राजू चंदवानी, रवि मंघानी, अर्जुन कल्याणी, राजू जानी, मोहन कल्याणी, गुरमुख दास अमरनानी, झामन दास कल्याणी, नंदलाल झुरानी, बबन चेलानी, गोपाल जानियानी, भगवान दास कल्याणी, तुलसीदास आलवानी, विशन दास अमरनानी, हरीश जांगनानी, उमेश चंदानी, जयकिशन मुलानी, गोपाल जांगियानी, बिट्टू जांगियानी आदि उपस्थित थे। श्री लोहाना सेवा मंडल की वार्षिक साधारण सभा का आयोजन हाल ही में किया गया। सभा में कार्यकारिणी का गठन किया गया। इसमें अध्यक्ष विपिन तन्ना, उपाध्यक्ष प्रथम नरेश बसानी, उपाध्यक्ष द्वितीय गिरीश सुबा, सचिव जयेश वसानी, प्रथम सह सचिव एडवोकेट मनीष दावड़ा, द्वितीय सह सचिव कन्हैया सेजपाल, कोषाध्यक्ष नितिन गंडेचा, सह कोषाध्यक्ष जितेंद्र खक्कर, हिसाबी अधिकारी कीर्ति ठक्कर, सदस्य किरीट मशरू, राजेश पोंदा, दामोदर दास लाखानी, किरीट वसानी, दिलीप कारिया, सागर पलन, राजेश राजा, जयंत गणात्रा, जतिन सूचक, शिरीष तन्ना, अतुल वसानी, शैलेश सोन छात्रा को चुना गया। मनोनीत सदस्य के रूप में चंद्रकांत भाई राजदेव, महेंद्र भाई सौजानी, प्रदीप रुखियाना, शैलेश राजा को बनाया गया। चुनाव अधिकारी महेंद्र सौजानी एवं उनके सहायक प्रदीप रुखियाना थे। सभी का पुष्प गुलदस्ते से स्वागत किया गया। श्री कलगीधर सत्संग मंडल के तत्वावधान में गुरु नानक जयंती के अवसर पर आयोजित कार्यक्रम में पंजाब के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित ने हाल ही में सदिच्छा भेंट दी। सर्वप्रथम गुरु नानक देव जी के चित्र पर माल्यार्पण कर आशीर्वाद प्राप्त किया गया। इस अवसर पर बनवारी लाल पुरोहित के हस्ते गुरबानी कीर्तनकार अधिवक्ता माधवदास ममतानी की पंजाब के ऐतिहासिक गुरुद्वारे वीडियो पेन ड्राइव का विमोचन हुआ। अधिवक्ता माधवदास ममतानी ने बताया कि इस पेन ड्राइव में पंजाब के ऐतिहासिक गुरुद्वारे जैसे हरिमंदिर साहब अमृतसर, सुल्तानपुर लोधी, गोइंदवाल साहब, बावली साहब, गुरुद्वारा भीड़ बाबा बुढ़ा साहब, गुरु की वडाली, तरन तारन साहब, बाबा बकाले, छरहटा साहब इत्यादि सुप्रसिद्ध गुरुद्वारों के इतिहास का वर्णन गुरबानी शब्द कीर्तन गायन के साथ किया गया है। अधिवक्ता ममतानी ने बताया कि श्री कलगीधर सत्संग मंडल द्वारा प्रतिवर्ष पंजाब के इन पवित्र स्थानों की दर्शन यात्रा आयोजित की जाती है। सैकड़ों संगत इसका लाभ लेते हैं। विमोचन अवसर पर राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित ने कहा कि ममतानी से मैं पिछले 38 या 40 वर्षों से परिचित हूं, जिन्होंने लाखों संगत को गुरु नानक देव जी से जोड़कर उनके उपदेशों से अवगत करवाया है, जिससे संगत लाभान्वित हो रही है। जूनी मंगलवारी गंगाबाई घाट रोड जानेश्वर मंदिर हॉल में टाइगर ग्रुप के माध्यम से तानाजी जाधव के जन्मदिन के उपलक्ष्य में भव्य रक्तदान शिविर कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस अवसर पर गुड्डू अग्रवाल अध्यक्ष राशन दुकानदार संघ Nagpur शहर, विनोद इंगोले समाज सेवक यह उपस्थित थे। अनेक युवा ने रक्तदान किया। श्री साईनाथ ब्लड सेंटर की डॉक्टर टीम उपस्थित। यह कार्यक्रम का आयोजन मनीष उमरेडकर, दिलेश पारधी, महेश उमरेडकर, अर्जुन उज्जैनवार, कुणाल रामटेकर, अश्विन मोहले, लखन पवनीकर, पराग बावनकर, आकाश कावले, राकेश सनेश्वर, अक्षय सनेश्वर, राहुल घोड़े, पंकज कनकुलवार, शशांक शिंदे आदि ने सहयोग दिया। भवसागर से पार उतरने के लिए राम नाम ही सेतु है। यह उद्गार विंध्या पीठाधीश्वर बाल योगी अंतर्राष्ट्रीय संत संजय महाराज ने व्यक्त किए। अखिल विश्व सरयूपारीण ब्राह्मण महासभा की ओर से अमृत भवन उत्तर अंबाझरी मार्ग में आयोजित श्री राम कथा के प्रथम दिन का पुष्प पिरोते हुए संत संजय महाराज ने कहा कि कलयुग में भाव सागर से पार उतरने के लिए भगवान राम का ही नाम आधार है। हमारे लिए भक्ति शास्त्र ही ऐसी मान्यता रही है कि भगवान के चार विग्रह हैं, नाम रूप, लीला और धाम। उसका अभिप्राय है कि नाम के रूप में ही ईश्वर है और आकृति के रूप में भी है, कथा तथा धाम के रूप में भी ईश्वर ही है। इन चारों में से किसी एक का भी आश्रय लेने वाला व्यक्ति जीवन में कृत्य कृतज्ञता अनुभव कर सकता है। सुबह कलश यात्रा सीताबड़ी स्थित हनुमान मंदिर से निकाली गई, जिसमें 108 कलशधारी महिलाएं शामिल हुई। कलश यात्रा कथा स्थल पर पहुंची। कथा के मुख्य यजमान महासभा के अंतर्राष्ट्रीय अध्यक्ष रामनारायण मिश्र व सावित्री मिश्र, राजेश प्रसाद पांडे व शशिकला पांडे, रविंद्र कुमार पांडे व अरुण पांडे हैं और रविवार ये यजमान देवी प्रसाद शुक्ला, सुरेश शुक्ला थे। छठ पूजा सेवा समिति पूर्व Nagpur द्वारा महापर्व छठ पूजा की तैयारी अंतिम चरण में है। छठ व्रतियां अपना अपना पूजा स्थान देखने व सुरक्षित करने के लिए पूजा स्थलों पर आना जाना शुरू कर चुकी हैं। छठ पूजा सेवा समिति पूर्व Nagpur ने छठ पूजा की तैयारी का जायजा लिया, जिसमें प्रमुख रूप से विधायक आशीष जायसवाल, उत्तर भारतीय सभा के राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष उमाकांत अग्निहोत्री, विदर्भ अध्यक्ष डीबी सिंह व छठ पूजा सेवा समिति पूर्व Nagpur के संयोजक एम एम शर्मा ने इस छठ महापर्व की तैयारी में लोगों से आह्वान किया है कि इस पर्व के बहाने हम उत्तर भारतीय एकता का परिचय दें और एकता रूपी शक्ति को पर्व की भक्ति में उड़ेल दें। छठ पूजा सेवा समिति के अध्यक्ष मंडल मेहता, शंकर दयाल शुक्ला, संतोष पंडित, कुंदन पांडे, प्रमोद शर्मा, विनोद दीक्षित, प्रदीप शर्मा, अशोक मेहता, सुरेश शर्मा, विजय गुप्ता, केदार पंडित, जयप्रकाश शर्मा, वीरेंद्र श्रीभद्रे, उमाशंकर शाह, मदन शाह, हरिनारायण धुरिया, राजाराम विश्वकर्मा, चारुलता भट्ट, सपना साहू आदि उपस्थित थे।
भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर ने 121 वर्ष पूर्व 7 नवंबर 1900 को सातारा जिले के प्रताप सिंह हाई स्कूल में पहली बार प्रवेश किया था। यह दिन विद्यार्थी दिन के रूप में मनाया जाता है। इसी उपलक्ष्य में दक्षिण Nagpur बहुजन समाज पार्टी की ओर से त्रिचरण चौक में स्थित डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उन्हें अभिवादन किया गया। तत्पश्चात रामेश्वरी रोड पर स्थित शहर बसपा कार्यालय में भी बाबा साहब की प्रतिमा को पुष्पमाला अर्पित कर अभिवादन किया गया। इस अवसर पर आस्था शेवड़े, तथागत कामले, आदर्श शेवड़े, सुमित जांभुलकर, विद्यार्थी शेवड़े, सचिन कुंभारे आदि छात्रों के हाथों से माल्यार्पण किया गया। कार्यक्रम में महाराष्ट्र प्रदेश बसपा के नेता उत्तम शेवड़े, Nagpur जिला महिला आघाड़ी की प्रभारी वर्षा वाघमारे, जिलाध्यक्ष सुरेखा डोंगरे, Nagpur शहर प्रभारी द्वय चंद्रशेखर कांबले व शंकर थूल, शहर महासचिव विलास मुन, दक्षिण पश्चिम के अध्यक्ष ओपुल तामगाड़गे, पूर्व अध्यक्ष सदानंद जामगड़े, दक्षिण Nagpur के महासचिव विकास नारायणे, प्रदीप मून, अनिल चहांदे, बालू मेश्राम आदि प्रमुख कार्यकर्ता उपस्थित थे।
महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस सेवादल के अध्यक्ष विलासराव औताड़े ने महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस सेवादल के संगठन सचिव पद पर चिंधु गुलाबराव दुगाने की नियुक्ति की है। उनकी इस नियुक्ति के लिए वसंतराव घाड़गे, सचिव महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस सेवादल व तुलसीराम कालमेघ, अध्यक्ष Nagpur जिला ग्रामीण कांग्रेस सेवादल ने सिफारिश की थी। दुगाने ने महाराष्ट्र में दौरा कर कांग्रेस के कार्यों को जन जन तक पहुंचाने का संकल्प व्यक्त किया है। युवाओं में सामाजिक कार्यों के प्रति रुचि निर्माण करने का उनका मानस है। Nagpur महानगर पालिका की ओर से जमीयत उलेमा जिला Nagpur के सहयोग से तकिया महबूब का ग्राउंड मोमिनपुरा में हज यात्रा पर जाने वाले हाजियों सहित बड़ी संख्या में वैक्सीनेशन में भाग लिया। कैंप सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक चला। कैंप में हाजियों सहित 307 लोगों ने लाभ उठाया। इस अवसर पर Nagpur महानगर पालिका जोन के डॉक्टर ख्वाजा जोनल अधिकारी doctor Sheetal Govind, doctor Sohail, doctor Sagar Pandey, doctor Praful Salwar ने अपनी सेवा प्रदान की। इस अवसर पर जमीयत उलेमा जिला Nagpur के अध्यक्ष हाफिज मसूद अहमद, जावेद अख्तर, सिराज अहमद, अतीक कुरैशी, हाजी मोहम्मद मुश्ताक, अशफाक, बाबा भाई, शोएब खान, मोहम्मद अतर, हाजी मोहम्मद एजाज शरीफ, मोहम्मद अतर, मोहम्मद मुश्ताक, जुबेर बंटी, अलीम खान, मोहम्मद शकील, अख्तर पटेल, शहजाद अंसारी, पप्पी बावर्ची, मोहम्मद वसीम, मोहम्मद अतहर, मोहम्मद अख्तर, अबू आती, मोहम्मद आबिद आदि उपस्थित थे। कोरोना काल के बाद भारत में स्वास्थ्य सेवाओं में अप्रत्याशित रूप से सुधार आया है। केंद्र सरकार सूक्ष्म तरीके से अनेक स्वास्थ्य योजनाओं पर काम कर रही है। उक्त विचार रविवार को केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री भारती पवार ने यहाँ Nagpur में व्यक्त किए। वे अपने एक दिवसीय दौरे पर Nagpur पहुंची थी। यहाँ उन्होंने रेशिमबाग स्थित गोलवलकर गुरुजी की समाधि के दर्शन किए। तत्पश्चात भाजपा पदाधिकारियों के साथ हुई परिचय बैठक में उन्होंने केंद्र सरकार के कामकाज पर चर्चा की। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्वास्थ्य जैसे गंभीर विषय पर कड़ी नजर रखते हैं। इस अवसर पर शहर अध्यक्ष प्रवीण दटके ने कहा कि महाराष्ट्र भाजपा के कार्यकर्ताओं को अभिमान है कि महाराष्ट्र राज्य से एक महिला प्रतिनिधि को केंद्र में एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी मिली है। इस अवसर पर विधायक मोहन मते एवं पूर्व महापौर माया इवनाते ने विभिन्न समस्याओं की ओर केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री भारती पवार का ध्यान आकर्षित कर उन्हें ज्ञापन सौंपा। इस अवसर पर अश्विनी जिचकार, महामंत्री संजय बंगाले, राम अंबुलकर, संगठन मंत्री सुनील मित्रा, प्रदेश प्रवक्ता चंदन गोस्वामी, महिला मोर्चा की अध्यक्ष नीता ठाकरे, श्रद्धा पाठक, डॉक्टर विंकी रुघवानी, डॉक्टर गिरीश चरडे के अलावा अनेक महत्वपूर्ण पदाधिकारी उपस्थित थे।
Nagpur महानगर पालिका द्वारा संचालित शहरी बेघर निवास इंदौरा मठ मोहल्ला में परमात्मा एक संस्था द्वारा हर साल की तरह इस बार भी दिवाली और भाई दूज मनाई गई। इस अवसर पर संस्था के पदाधिकारियों ने बेघर लोगों और नागरिकों को प्रदूषण मुक्त दिवाली का महत्व समझाया। कार्यक्रम में संस्था की ओर से सभी बेघरों को नाश्ता, चाय आदि दी गई। इस कार्यक्रम में संस्था के अध्यक्ष भास्कर पराते, पार्षद ममता सहारे, बेघर आश्रय समिति सदस्य डॉक्टर अनीता खापर्डे, चेतन पौनीकर, यश पांडे, नीतीश मांडवकर, प्रवीण शिरपुरकर, लक्ष्मीकांत अंडर सहारे, रजत पराते, प्रीति इंदुरकर और नागरिकगण उपस्थित थे। ग्राहकों की सभी श्रेणियों के लिए एक नवंबर से बिजली बिलों का नकद भुगतान करने के लिए पाँच हजार रुपये प्रति माह की सीमा तय की गई है। हालांकि एमएसईडीसीएल के मोबाइल ऐप के साथ साथ ऑनलाइन सेवा बिजली उपभोक्ताओं के लिए उपलब्ध है। महाराष्ट्र विद्युत नियामक आयोग के आदेश के अनुसार एमएसईडीसीएल ने ग्राहकों को अपने बिजली बिलों का नकद भुगतान करने के लिए पाँच हजार रुपये की सीमा तय की है, लेकिन इससे अधिक भुगतान करने के लिए एक ऑनलाइन सेवा उपलब्ध है। अब चेक से भी बिजली बिल की राशि स्वीकार की जाएगी। बिजली बिल की पाँच हजार रुपये से अधिक की राशि भरने के लिए ऑनलाइन की सुविधा उपलब्ध है। साथ ही credit card, debit card, UPI, Bhim app, internet banking, mobile wallet, mobile banking से भुगतान करने पर बिजली बिल पर शून्य दशमलव दो पाँच फीसदी की छूट दी जा रही है। शहर के तमाम पोल पर करीब एक लाख चौवालीस हजार एलईडी लाइटें लगाई गई है। इन लाइटों के रखरखाव और मरम्मत की जिम्मेदारी ठेकेदारों को सौंप दी गई है। यह लाइटें बिजली का खर्च बचाने में मदद करती है। इसके बावजूद शहर की इक्कीस हजार स्ट्रीट लाइटें मानो अब भी एलईडी लगने का इंतजार कर रही है। Nagpur महानगर पालिका की बैठकों में कई पार्षदों, अधिकारियों और जनप्रतिनिधियों ने इस मामले पर चर्चा की है, लेकिन कोई भी ठोस कदम नहीं उठाया गया है। दूसरी ओर खराब स्ट्रीट लाइटों को बहाल करने के लिए ठेकेदार ज़्यादा उत्साहित नहीं है। अंत में प्रशासन की इस नाकामी का खामियाजा पीड़ित नागरिकों को ही भुगतना पड़ता है। छत्रपति चौक और दिघोरी के बीच के हिस्से में स्ट्रीट लाइट नहीं है। यही परिस्थिति गोरेवाड़ा में भी है। आठ रास्ता चौक और ऑरेंज सिटी हॉस्पिटल के बीच के क्षेत्र में भी स्ट्रीट लाइट नहीं है। महाराष्ट्र राज्य परिवहन निगम की बसें आज से ठप हो जाएंगी। एमएसआरटीसी कर्मचारियों की हड़ताल देखते ही देखते राज्य के लगभग 50 विभिन्न डिपो में फैल चुकी थी। अब यह हड़ताल एक राज्यव्यापी आंदोलन का रूप धारण कर चुकी है। कर्मचारी अपनी मांगों को लेकर हड़ताल पर है, जिनमें से प्रमुख मांग निगम के कर्मचारियों को सरकारी कर्मचारी का दर्जा देना है। एमएसआरटीसी कर्मचारी संघों की कार्य समिति के अध्यक्ष ने कहा कि परिवहन कर्मचारियों ने राज्य सरकार के साथ सहयोग किया और बहुत कठिन समय में भी समर्पित सेवाएं देकर योगदान दिया। वेतन संशोधन, राज्य सरकार के कर्मचारियों के साथ वेतन की समानता आदि मांगों को लंबे समय तक लंबित रखा गया था। सभी यूनियनों की बैठकों के बाद हड़ताल करने का निर्णय लिया गया। रविवार तक हड़ताल केवल 50 डिपो में फैली हुई थी, लेकिन रविवार को Nagpur डिपो भी हड़ताल में शामिल हो गया है। रविवार शाम को हड़ताल का दायरा राज्यव्यापी स्तर पर होने की घोषणा कर दी गई। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर भी होगा। टीकाकरण सुबह 10 बजे से लेकर शाम के 5 बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पाचपावली और प्रगति हॉल दिगोरी में उपलब्ध है। जूनी कामठी थाना अंतर्गत नया गोदाम प्रबुद्ध नगर Nagpur निवासी फरियादी 22 वर्षीय संदीप सिद्धार्थ मोटघरे गोयल टॉकीज चौक ठाकुर कॉम्प्लेक्स के सामने के निवासी अपने मालिक के बेटे की दुकान के सामने बैठे हुए थे। इसी दौरान आरोपी सुरेश सेलोकर व सुभाष दुकान के सामने पहुंचे और उनके मालिक के साथ हुए पुराने विवाद को लेकर दुकान में रखी लाठी से फरियादी के सिर पर जोरदार वार कर उसे घायल कर दिया। इस मामले में फरियादी की शिकायत पर थाना जूनी कामठी में आरोपी के विरुद्ध भादवी की धारा 324, 323, दो सौ चौरानवे, धारा 34 के तहत मामला दर्ज किया गया है।
तो Nagpur हलचल में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।